नमस्कार मैं हूँ वज्वा और आप देख रहे हैं फिल्मी वीट पहली बार रोमैंस करते नज़र आएंगे कार्तिक और दिशा भूल भुलेया के सीक्विल में दिखेगा दिशा और कार्तिक का रोमैंस जल्द शुरू होगी इसकी शूटिंग क्या है ये खबर आई आपको बताते हैं विल्द पिछले काफी समय से बार्तिक और इन फिल्म भूल भुलेया के सीक्विल को लेकर लगातार चर्चाओं में बने हुए हैं इस फिल्म को लेकर आए दिन कई न कई नई नई खबरे सामने आती रहती हैं मेकर्स ने भले ही कार्तिक और इन को सीक्विल के लिए फाइनल कर लिया हो लेकिन इस फिल्म में उनके उपोसिट बॉलेवर के कौन सी अक्ट्रस नजर आने वाली हैं इसको लेकर कई तरह की बाते सामने आ रही थी हाली में मीडिया में ये खबर खुब वायरल हुई कि कार्तिक और इन भूल भलया टू में सारा अली खान या फिर जानवी कपूर के साथ रोमैंस करते नजर आ सकते हैं लेकिन अब एक नया नाम सामने आ रहा है सोर्सस की माने भूल भूलया टू के लिए कार्तिकारियन को तो साइन करी लिया गया है इस फिल्म में एक कॉलेज रोमैंस दिखाया जाएगा ये रोमैंस कार्तिकारियन और देशा पटानी के बीच होगा मेकर्स इस फिल्म की शूटिंग इस साल के अन तक शुरू करने वाले थे लेकिन इसे बीच दोस्ताना 2 की शूटिंग ऑक्टूबर में शुरू होने की बात सामने आई जिसके चलते भूर भुलेया 2 शूटिंग शेडियो जैनवरी 2020 के आसपास भी शुरू हो सकता है बता दे इस फिल्म का निर्देशन अनीज बजमी द्वारा किया जाएगा बात अगर कार्तिकारियन और दिशापटानी की करें तो ये पहली बार होगा जब बड़े परदे पर ये दोनों कलाकारे एक साथ काम करते हुए दिखाई देंगे वैसे आपको बता दे 12 ओक्टूबर 2007 को रिलीज हुई बॉलिवोड के खिलाडी कुमार यानि कि अक्षे कुमार की फिल्म भूल भूलेया दर्शकों को बहत पसंद आई थी इस फिल्म में एहम किरदार में विद्या बालन दिखाई दी थी ख़बरों के अनुसार भूल भूलेया टू में अक्षे कुमार भी दिखाई देने वाले हैं फिल्म में उनका रोल भले ही छोटा हो लेकिन काफी एहम होगा तो यानि कि भूल भूलेया टू में भी अक्षे कुमार का तड़का लगेगा इन सब के बीच सबसे इंट्रेस्टिंग ख़बर है कि भूल भूलेया टू में कार्तिक के साथ नई जोड़ी दिखेगी और ये है दिशा की जोड़ी आपको बता दें कार्तिक आरिन की दगड़ी फैन फॉलोइंग है और एक के बाद एक उनको कई फिल्में मिलती ही जा रही है लवाज कल के सीक्वल के अलावा वो काम कर रही है पती पत्नी और वो में तो वहीं पर बात करें दिशा की तो उनकी भी तगड़ी फैन फॉलोइंग है दिशा के लुक्स को काफी जादा पसंद किया जाता है हाली में वो फिल्म भारत में नजर आई थी और उसमें कमाल करती दिखी थी और अब कार्थिक के साथ उनकी जोड़ी जमने वाली है फिल्म भूल भुलया में फिल्हाल इस वीडियो में बस इतना ही